भगवान श्री क्रश्न का जन्व पूरे देश में मनाया जाता है लेकिन कि आप जानते हैं कि भगवान श्री क्रश्न की सोमनात तीर्त भूमे बीच घनिस संबंद किया था आपको वह जगे दिखाते हैं जहां क्रश्न भगवान अपनी सब लीला समेट कर अंतिम सांस ली थी ऐसा कहा जाता है कि भगवान स्री कृष्ण सोमनात महादेव भक थे और भगवान कृष्ण द्वारिका में रहते थे लेकिन द्वारिका से सोमनात महादेव के दर्शन के लिए आते थे ये भी कहा जाता है कि सोमनात महादेव का मंदिर कई बार बनाया गया जिसमें दौपर यूग में भगवान श्री किर्ष्न के दौरा कास्ट का सोमनात बनाया गया ऐसे में पुराणों में उलेक किया गया है कि ये द्रश है सुमनात महादेव के मंदिर के चार किलो मीटर दूर वेरावल शहर में आने वाल का तीर्थ के भाल का तीर्थ का नाम क्यों रखा गया है भाल का तीर्थ को श्राब दिया था कि यादव अपने साथ लड़ाई कर खुद ही नाश कर लेंगे जन्माष्टमीन उसे दरवर्श नी जे सारी रिते न सरस्रीते उजवाई छे लोको उत्सा बेर भाग लेइछे औने धन्यता अनूं बहुशे द्रसन करी ने अजे जर्माश्टा में उट्रेवार से आजे इसो विशेष महापुजा हुएअ रातरे बारवागे आरती थाइशे और पूजानो संगर थाइशे और बगवानी महापुजा थाइशे आज जिग्या ने 515 वरस्तिया जे जार चे ये आपनी सामे समक्ष चे जे जार 515 वरस्तिया है इत्रस देखक हमने दिशे बगवान ने तीर लागे लुए बगवान आई ही थी गोलोक मागया ये जिग्या बाल का तीरच जी यहां में बहुत अच्छा लग रहा है हमने या दर्शन किया हम लोग सौमनाथ जा रहे हैं जनमार्श्टमी का दिन हैं बहुत अच्छा लग रहा है और उस सब मना रहे ह हम लोग बहुत जूर से पर पर अच्छी तेयारियां चल लहें है पूरा गूरूप आया हुआ है बहुत अच्छा लग रहा है यह थी राम जी मनिहार की रिपोर्ट यह राम जी मनिहार की रिपोर्ट